हे फूडीज़, कैसे हैं आप सब? आज हम बना रहे हैं bread Malai toast. बहुत ही यमी बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में तो एकदम आसान है। तो बनाया कैसे है इस bread Malai toast को, देखते हैं इस रेसिपी को। इसके लिए मैंने ली है वाइट ब्रेड और इसके अभी मैं ले रही हूँ थ्री स्लाइस, यानी कि तीन पीस ले रही हूँ ब्रेड के, और इसके जो साइड्स हैं उसको मैं कट कर लूँगी। ये जो साइड्स कट कर कर हम फेंकेंगे नहीं, इसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। बहुत सारी रेसिपीज़ में यूज़ होते हैं ब्रेड क्रम्स। तो इसी तरीके से जो हम चारों तरफ से इसको क्लीन कर लेंगे साइड्स को। तो ये देखिए मैंने चारों तरफ से जो साइड्स हैं वो क्लीन कर लिए हैं। अब बीचों बीच से हम इसको कट करेंगे एकदम इस तरीके से, और इसको थोड़ा सा हम प्लेट को घुमा लेंगे या ब्रेड को घुमा लेंगे और इस तरीके से फिर से हम इसको कट करेंगे। यानी कि एक ब्रेड के हमने चार पीसेस करने हैं, इक्वल चार पीसेस। तो इस तरीके से मैंने कर लिए हैं। और अब हम लेंगे एक पैन, और आप चाहें तो इसको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं या देसी घी में भी, पर कोई भी मिठाई हो, कुछ मीठा हो तो वो देसी घी में ज़्यादा बेटर लगता है। तो मैं देसी घी में बना रही हूँ और देसी घी डाल लिया है मैंने। जब अच्छी तरीके से देसी घी गर्म हो जाएगा तो हम इसको ब्रेड स्लाइसेस को इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें रिफाइंड डालकर और इसको आ, कर सकते हैं और ज़्यादा तेल डालकर डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैंने उतना ही लिया है जितना कि इस टोस्ट में लगना है। तो ये देखिए जब मैंने इसमें डाला और एक से दो मिनट के बाद ये इस तरीके से एकदम बढ़िया से क्रिस्पी से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो इन सबको हम पलट देंगे और पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी हम इतना ही क्रिस्पी इसको कर लेंगे। तो अब ये हमारे दोनों तरफ से जो टोस्ट हैं क्रिस्पी हो गए हैं, बहुत ही मज़ेदार हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया इसमें देसी घी की खुशबू आ रही है। तो मैंने सारे के सारे टोस्ट निकाल लिए हैं। अब मैंने लिया है एक कप, छोटा कप जो होता है पानी का लिया है। इसको हम थोड़ा गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे चीनी। तो इसका मेरे को चीनी वाला मीठा पानी बनाना है, पर हमने एक तार दो तार चाशनी नहीं बनानी, बस इतना गाढ़ा बनाना है कि अच्छे से थोड़ा सा मुलायम जैसे कहते हैं ना सिल्की टाइप होता है, वो हो जाना चाहिए। और साथ में ही मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा इलायची पाउडर। अगर आपको अच्छा लगता है डालिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है। तो जैसे ये एकदम सिल्की हो जाएगा जो हमारा चीनी का पानी है, तो हम इसमें ये जो टोस्ट हमने एकदम बढ़िया से क्रिस्पी करे थे, हम उसको इसमें डिप कर देंगे। और ये पानी उतना ही है जितना कि हमें ज़रूरत है, ज़्यादा हमने नहीं करा। तो अब हम क्या करेंगे, एक तरफ से डिप हो गए हैं, एक मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे ताकि ये दोनों तरीके दोनों तरफ से अच्छी तरीके से जो है अच्छी तरह शुगर में लग जाए। अब हम लेंगे दूसरा पैन और दूसरे पैन में डालूँगी आधे से भी कम दूध, मतलब कप जो है दूध, यानी कि वन फोर्थ कप दूध डालूँगी और साथ में ही ये डालूँगी मिल्क पाउडर। ये मैं तीन चम्मच के आसपास डाल रही हूँ। और अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे, धीमी आंच पर पकाएंगे और इसको लगातार हिलाना है ताकि कोई लम्स ना पड़े। तो देखिए तीन से चार मिनट बस मैंने इसको बिल्कुल धीमे पे पकाया और ये एकदम गाढ़ा सा एकदम मलाईदार बन गया है। और अब हम क्या करेंगे, इसको गैस से नीचे उतार लेंगे और एक टोस्ट का पीस लेंगे और उसके ऊपर हम इसको अच्छे से फैला देंगे। इसको तो देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, ये बहुत यम्मी होते हैं। और इस समय में मैं आपको याद दिला दूं, आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और पेज को फॉलो करना है, वीडियो को शेयर भी करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों ने अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी इस रेसिपी को बांटना है और कमेंट बॉक्स में भी बताना है कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। तो इसी तरीके से हम सारे के सारे अपने मलाई Bread Toast जो है बनाकर हमने तैयार कर लिए हैं और ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। बस फ्रिज में रखिए, ठंडा करिए और कोई आने वाला है तो उससे पहले बनाकर फ्रिज में ठंडा कर कर रख लीजिए।